दोस्तों, स्वागत है आप सभी का adhyayan kendra में। इस वीडियो के माध्यम से हम lucent biology ऑब्जेक्टिव के 10वें एक्सरसाइज को परिस्थितिकी मीन्स ECOLOGY के जो भी ऑब्जेक्टिव है उसे कंप्लीट करते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो मेरा पहला प्रश्न है परिस्थितिकी मीन्स ECOLOGY, ठीक ना, याद रखना है ECOLOGY कहा जाता है। परिस्थितिकी शब्द को सर्वप्रथम प्रतिपादन करने का श्रेय किसे जाता है? तो किसने किया था? रीटर। रीटर बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखिएगा, पूछा जाता है। फिर है सेकंड क्वेश्चन, जीवधारियों पर उनके वातावरण के बीच अंतर अभिक्रिया के अध्ययन को क्या कहते हैं? उसके बीच में जो अभिक्रिया होता है उसे ही हम क्या कहते हैं? परिस्थितिकी, परिस्थितिकी। फिर है स्वपरिस्थितिकी मीन्स ऑटो ECOLOGY, नाम से क्लियर है, जो व्यक्तिगत स्टडी हो तो क्या हो जाएगा? व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिक अध्ययन, व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिक अध्ययन। और ऑटो मीन्स होता है अपना, ठीक ना, जैसे एक ऑटोट्रॉप्स होता है मीन्स स्वपोषी, तो ऑटो याद रखना है वर्ड। तो यहाँ पे आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बी, व्यक्तिगत जीवधारी का पारिस्थितिक अध्ययन। नेक्स्ट है परितंत्र मीन्स इकोसिस्टम शब्द सर्वप्रथम प्रतिपादित किसने किया था? तो किसने किया था? टेंसले, टेंसले, AG Tansley ने किया था। फिर है इकोसिस्टम मीन्स परितंत्र का सही परिभाषा क्या है? तो देखो इसमें क्या होता है, वातावरण के साथ साथ जीवों के समुदाय इसमें रहते हैं, वातावरण के साथ साथ जीवों के समुदाय इसमें रहते हैं। अभी क्वेश्चन नंबर 2 जो हमने पढ़ा था उसमें भी यही लिखा हुआ था। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? डी। मतलब वास्तविकता में होता है क्या, जो भी एटमॉस्फेयर है, वातावरण, तो उसको हम लोग कैसे हैंडल कर पाते हैं, उसका इम्पैक्ट हम पे क्या पड़ता है, हमारा इम्पैक्ट उस पर क्या पड़ता है, तो उसी को कहते हैं परितंत्र। नेक्स्ट है परितंत्र के दो घटक, तो क्या हो जाएगा? जीवीय और अजीवीय, क्योंकि उसमें क्या होता है, निर्जीव भी होता है और सजीव भी होता है, नॉन लिविंग थिंग और लिविंग थिंग सब आ जाता है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन परितंत्र का अजीवीय घटक है? तो हम जल, जो भी हमको नेचर से मिला हुआ है, जल, मिट्टी, हवा, ये सब क्या है? अजीवीय है, अजीवीय है। नेक्स्ट है किसी परितंत्र में ऊर्जा प्रवाह का सही मार्ग होता है। तो पहले उसमें क्या होता है? उत्पादक, फिर है शाकाहारी, फिर है मांसाहारी या फिर है अपघटक। तो देखो इसको बांटा भी जाता है, इसको primary, secondary, tertiary, means first ये हुआ, फिर है सेकेंड। और अगर उपभोक्ता में माना जाए तो शाकाहारी जो होता है फर्स्ट उपभोक्ता होता है, क्योंकि प्लांट किसी का उपभोग नहीं करता, उत्पादक जो होता है वो किसी का उपभोग नहीं करता है। फिर हम शाकाहारी जो होते हैं वो फर्स्ट स्टेज का उपभोक्ता होता है, फिर उसके बाद मांसाहारी, और सबसे लास्ट क्या होता है? अपघटक। वैसे आगे क्वेश्चन ये आएगा, देख लेंगे वहाँ पे। नेक्स्ट है खाद्य श्रृंखला मीन्स फूड चेन कैसे बनता है। तो उसमें क्या होता है, उत्पादक, फिर शाकाहारी, फिर मांसाहारी और फिर अपघटक। तो ऐसा कोई नहीं है जिसमें चार दिए रखा है। तो हमने क्या करना है, उत्पादक, उपभोक्ता में शाकाहारी और मांसाहारी दोनों आ जाएगा, ठीक ना, एवं अपघटक, ये तीन तो इंपॉर्टेंट ही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए, क्योंकि फूड चेन में ये तीनों रहना जरूरी है, तीनों में चारों रहना जरूरी है। पर मैंने क्या कहा, उपभोक्ता में क्या होता है, शाकाहारी और मांसाहारी दोनों आ जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए। फिर एक किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता क्या होता है, मैंने इसका जिक्र किया था, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। प्राथमिक उपभोक्ता क्या होगा, शाकाहारी, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, उत्पादक को खाते हैं, तो उपभोक्ता हम ही लोग हैं पहले शाकाहारी, और फिर द्वितीय में मांसाहारी और तृतीय में अपघटक। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी। फिर किसी परितंत्र में उत्पादकों का कार्य होता है, तो 11वां मीन्स ये क्या करेगा, जो परितंत्र उत्पादक होता है वो क्या करता है, वो अपने ऊपर डिपेंडेंट होता है। तो वो क्या करता है, सौर ऊर्जा को मीन्स अपने क्षेत्र में लेता है और उससे रासायनिक ऊर्जा में बदल के वो अपना खाना पीना का काम करता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी। नेक्स्ट है, परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत क्या है। देखो सूरज का प्रकाश जो होता है वो पौधे को क्या देता है, ऊर्जा देता है। तो क्या हो जाएगा, सूरज का प्रकाश। किसी परितंत्र की सबसे बड़ी संख्या होती है, मीन्स सबसे अधिक परितंत्र जो है, जैसे हम लोग पढ़े हैं कि शाकाहारी है, मांसाहारी है, अपघटीय है और प्रथम उत्पादक है, तो इसमें सबसे अधिक किसका है, तो प्राथमिक उत्पादकों का ही सबसे अधिक है। फिर है, वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है। मीन्स वायु और जल के द्वारा जो मिट्टी कटता है तो उसे हम क्या कहते हैं, एक तो कहते हैं क्या होता है, सॉइल इरोशन होता है, तो क्या होता है वो अपरदन, अपरदन। आंसर क्या हो जाएगा, ए। अच्छा, इसे रोका कैसे जाता है, तो पेड़ पौधा लगा के, ध्यान रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है, वही प्रश्न आ ही गया। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, वनों को उगाने द्वारा, मीन्स अत्यधिक वन लगाएंगे। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी। अच्छा देखो, कभी कभी ऑप्शन में आपको ये भी आ सकता है कि अत्यधिक मीन्स चराने का बात किया गया है ना यहाँ पे, मीन्स फसल या खेत को हम नहीं चराएंगे अधिक, उससे भी क्या होता है, अपरदन रुकता है। तो यहाँ पे लिख दिया है, उल्टा लिखा है अत्यधिक चराने द्वारा, लेकिन नहीं, अगर नहीं लगा रहा था इसमें तो हम इस ऑप्शन के साथ भी जा सकते थे, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, अधिक वन उगाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, बाढ़ को रोका जा सकता है। तो बाढ़ को हम रोक सकते हैं वन लगाकर, ठीक ना। तो ऐसा कोई इसमें तक दिया गया नहीं है, इसमें देखो वृक्षारोपण करके लिखा हुआ है, नदियों पर बांध बनाकर वह वृक्षारोपण करके, इसे हम क्या करते हैं, बाढ़ को रोक सकते हैं। फिर है मैनग्रोव वनस्पति पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है, सुंदरबन में। सुंदरबन क्या है, देखो इसका नाम है सुंदरबन क्योंकि यहाँ पे सुंदर नाम का एक पेड़ होता है वो अधिक पाया जाता है, ठीक ना। और यही बनता है एक सुंदरबन का डेल्टा जो ब्रह्मपुत्र और गंगा बनाती है मिलके, और ये बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। और ये डेल्टा जो है सुंदरबन का डेल्टा दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है मैनग्रोव वनस्पति का, अच्छा ये कौन सा मीन्स ये जो सुंदरबन का डेल्टा है वो कौन से स्टेट में है, ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मैनग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक है, उसमें क्या होता है? राइजोफोरा, राइजोफोरा। नेक्स्ट है, समुद्र के किनारे की वनस्पति कहलाती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? लवणोद्भिद वनस्पति, लवणोद्भिद वनस्पति। फिर न्यूनीकृत पत्तियां और धसे हुए रंध्र किसके प्रमुख लक्षण है? तो किसके प्रमुख लक्षण है? शुष्कोद्भिद के। किसके? शुष्कोद्भिद के। फिर मरुद्भिदों में लंबे मूल तंत्र होते हैं क्योंकि क्या होता है? गहरे जल स्तरों से जल अवशोषित करके मीन्स जड़ें गहराई में चली जाती है। जहाँ पे मरुस्थल का एरिया होता है वहाँ की पेड़ पौधे की क्या होती है, जड़ें काफ़ी अंदर तक गई होती है ताकि वो बहुत अंदर से पानी अवशोषित कर सके। आंसर क्या हो जाएगा? बी। नेक्स्ट है, यदि संसार के सभी पौधे मर जाए तो किसकी कमी के कारण सभी जंतुएं मर जाएंगे? तो क्या हो जाएगा? अगर पेड़ पौधे मर जाएंगे तो हमें ऑक्सीजन मिलना बंद हो जाएगा, ऑक्सीजन की कमी के कारण मर जाएंगे। आंसर क्या है? ए। फिर अधिपादप एपीफाइट्स वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहाँ पर क्या होता है? वर्षा पूरे वर्ष होती है। एपीफाइट, ठीक ना, मीन्स एपीफाइट कहाँ पाया जाता है? जहाँ पे पूरे वर्ष बारिश होती रहती है। अच्छा, दुनिया में सबसे अधिक बारिश कहाँ पे होती है बताइए? तो इंडिया में ही है, हिंट देता हूँ मेघालय में ही है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कौन सा जगह है वो। मिर्मेकोफिली एक लाभदायक सहयोजक है, होता है कुछ पुष्पी पादपों का, किसके बीच? चींटियों के बीच, चींटियों के बीच। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा परितंत्र क्या है? देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है। कोई कोई प्रश्न ऐसा होता है ना कि एग्जामिनर को बहुत अच्छा लगता है, वही ये प्रश्न है, बहुत अच्छा, मीन बहुत पूछा जाता है ये। संसार का सबसे बड़ा परितंत्र क्या है? तो क्या है वो? सागर, ओशियन। फिर मृदा अपरदन रोका जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन वही मीन्स रिपीटेड क्वेश्चन। ये क्या होता है? वन रोपण अधिक द्वारा, ठीक ना। तो इसे हम क्या करते हैं? मृदा रोपण को, सॉरी मृदा अपरदन को, जो सॉइल इरोशन होता है उसको हम रोक सकते हैं। जब हम बकरी का मांस खाते हैं तब हम मीन्स किस टाइप के होते हैं, उस टाइम में हम कैसे उपभोक्ता होते हैं? देखो हम लोग अगर पेड़ पौधा खा रहे हैं तो पेड़ पौधा उत्पादक है, उसका हम उपभोग कर रहे हैं मतलब फर्स्ट टाइम, तो वो क्या हो जाएगा? द्वितीय श्रेणी का। लेकिन मीन्स बकरी क्या करता है? पेड़ पौधा को खा रहा है और उसको अगर हम खा रहे हैं तो उस टाइम हम मांसाहारी बन गए और हम किस में आ गए? द्वितीयक उपभोक्ता में, द्वितीयक। और वो बकरी क्या हो गई? वो होगी प्राथमिक में ही होगी। फिर है सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होता है? बहुत आसान सा प्रश्न, सी मीन्स सूर्य से। और सौर ऊर्जा के अंतर्गत होता क्या है? नाभिकीय संलयन होता है, इंपॉर्टेंट है।
फिर खाद्य श्रृंखला से अभिप्राय है कि इसमें से किसमें ऊर्जा अंतरण क्या होता है एक जीव से दूसरे जीव के। फिर से पढ़ता हूँ, खाद्य श्रृंखला से अभिप्राय है इसमें से किसमें किसके द्वारा ऊर्जा अंतरण एक जीव से दूसरे जीव। जैसे इकोसिस्टम हम समझ गए कि उसमें क्या होता है, नॉन लिविंग थिंग और लिविंग थिंग के बीच में जो कॉम्बिनेशन होता है तो उसको हम कहते हैं इकोसिस्टम। तो खाद्य श्रृंखला में क्या होता है, एक जीव दूसरे जीव पे कैसे आश्रित होता है उसे हम क्या कहते हैं, खाद्य श्रृंखला, फूड चेन। नेक्स्ट है हाइड्रोफाइट कहते हैं। तो ये एक पहले भी हम पढ़े हैं हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं। तो हाइड्रोफाइट में क्या होता है, जलीय पौधे होते हैं, ठीक ना। अगर जलीय जीव होगा तो उसे हम क्या कहते हैं, एक्वेटिक, एक्वेटिक एनिमल। बच्चे हम पढ़े होंगे आप लोग, aquatic animal, animals that live in water is called aquatic animal, ऐसे डेफिनेशन था। तो क्या होता है वो एक्वेटिक एनिमल जो जीवीय मीन्स जलीय जीव होंगे, और जलीय पौधे के लिए हम क्या करते हैं, हाइड्रोफाइट। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन पौधा मरुद्भिद है? तो कौन सा हो जाएगा, करील। करील। मरुद्भिद का मतलब होता है मरुस्थल, ठीक ना। तो जो मरुस्थल में उगेगा वो कौन सा पौधा है, करील। फिर पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है, मीन्स जो अजैव है तो क्या हो जाएगा, वायु। हाइड्रोपोनिक्स संबंधित है, हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? वो होता है मिट्टी के बिना पौधे की वृद्धि। हाइड्रोपोनिक्स का मतलब क्या होता है, मिट्टी के बिना पौधे में वृद्धि। याद होगा हम लोग क्या करते हैं, किसी बोतल में पानी भर लेते हैं और उससे अगर हम पौधा निकाल लेते हैं तो वो क्या होता है, हाइड्रोपोनिक्स। देखो हाइड्रो मीन्स क्या होता है, वाटर होता है, तो उससे कंफ्यूज नहीं करना कि पानी आपको दिया गया है यहाँ पे, ठीक ना। तो उसमें ये मीन्स एक्सेप्शन ही समझो, नहीं तो और हर एक जगह पे जहाँ हाइड्रो लगा होगा वहाँ आप पानी से कोरिलेट करके आंसर लगा सकते हो। तो यहाँ क्या होगा, पानी के बिना पौधे की वृद्धि क्या कहलाएगा, हाइड्रोपोनिक्स। नेक्स्ट, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकरण होता है, कौन होता है, हरे पौधे, जो प्रकाश संश्लेषण करता है इसके साथ, तो सबसे अधिक कौन लेता है, हरे पौधे। नेक्स्ट है, परिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए? तो होना चाहिए 33.3% और है किसके आसपास, 21-22 के आसपास है। तो दोनों आपको याद रखना है। सबसे अधिक कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है, ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट है, मैनग्रोव की खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? मैनग्रोव की खेती की बात की जा रही है, तो उसके लिए दक्षिण 24 परगना का सजने खाली जंगल। देखो अगर यहाँ पे रहता है इसके जगह पे पश्चिम बंगाल का या सुंदरबन का डेल्टा या सुंदरबन, तो वो सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता, पर यहाँ पे ऑप्शन कुछ अलग दिया गया है, तो इसके अकॉर्डिंग आप आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, एपीफाइट्स बहुत अधिक विकसित होती ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधे पर निर्भर होते हैं, तो उनमें से कौन सा हो जाएगा, यांत्रिक मदद हेतु। यांत्रिक मदद हेतु वो क्या होता है, एपीफाइट्स।
नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, पादपालय मीन्स फाइटोट्रॉन एक सुविधा है जिसमें क्या होता है, जिसमें नियंत्रित दशाओं में पादपों को उगाना संभव हो पाता है। अच्छा देखो, इसी के माध्यम से भी चाइना क्या है, मीन्स मून पे एक प्लांट उगा लिया है। तो आपके लिए ये भी इम्पोर्टेंट प्रश्न हो जाता है कि कौन सा कंट्री जो है चाइना मीन्स मून पे प्लांट उगा लिया, तो इम्पोर्टेंट प्रश्न है, बहुत कंट्री ट्रैक करता है, तो वो क्या होगा, चाइना, ठीक ना, चाइना। चाइना का स्पेस एजेंसी का नाम क्या है, जिंग है, XYING, ठीक ना, जिंग, याद रखिएगा। इंडिया का क्या है, इसरो है। चलो अच्छा, कौन सा पौधा उगाया, वो उगाया कपास का, पूछा जा सकता है आपसे। फिर निम्न में से कौन सा कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? कार्बनिक कृषि मीन्स ऑर्गेनिक फार्मिंग जो होता है वो। अच्छा, सबसे पहला means first state that become organic agriculture, तो वो कौन सा स्टेट है, वो है सिक्किम, सिक्किम, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, अधिकांश मरुस्थलीय पादप रात्रि के समय ही पुष्पित होते हैं। क्यों होते हैं ऐसा? क्योंकि मरुस्थलीय कीट रात्रि के समय सक्रिय रहते हैं, ठीक ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, डी। फिर रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं, तो अभी हम पढ़ रहे थे क्या होता है, जीरोफाइट्स, जीरोफाइट्स। फिर पारिस्थितिक निके की संकल्पना का प्रतिपादन किसने किया था? तो इसमें आप क्या मारोगे, ग्रीनेल्स, ग्रीनेल्स ने किया था पारिस्थितिकी निके की संरचना या कल्पना। नेक्स्ट है हमारा सबसे अस्थायी परिस्थितिकी तंत्र है, कौन सा है, समुद्र है। तो इस वीडियो में बस मीन्स इस लेसन में 43 प्रश्न थे, तो मैंने कंप्लीट कर लिया। अगर आपको सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक और कमेंट करके बताइए मुझे, और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe कीजिए ताकि आपको मोर अपडेट मिलता रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।